हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है दोस्तों, उस टॉपिक का नाम है कि what is presentation. अब presentation क्या होती है, आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे कि presentation किसे कहते हैं और presentation क्या होती है, कहाँ presentation कहा जाता है कि presentation है। तो आइए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहला point, a presentation is a form of communication in which the speak in which the speaker conveys information to the audience. यानी क्या होता है, एक जो presentation होती है ये क्या होती है, कम्युनिकेशन का फॉर्म होती है। एक जो presentation होती है दोस्तों वो क्या होता है, एक कम्युनिकेशन की फॉर्म होती है इन विच, जिसमें जो स्पीकर है वो क्या करता है, अपनी इंफॉर्मेशन को किसके साथ शेयर करता है, वो ऑडियंस के साथ शेयर करता है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि a presentation is a form of communication in which the speaker, speaker it means कि जो बोलने वाला है, conveys information to the audience. और क्या करता है वो अपनी ऑडियंस को या उस presentation में बैठे हुए लोगों को क्या करता है, वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है। इन एन ऑर्गेनाइजेशन, अगर हम किसी ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं तो presentation are used in various scenarios like talking to a group, addressing a meeting, demonstrating और इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू प्रोडक्ट और ब्राइफिंग अ टीम। अगर क्या होता है दोस्तों, किसी ऑर्गेनाइजेशन में हम presentation की बात करते हैं कि वो ऑर्गेनाइजेशन में presentation का मतलब क्या है, तो वो कई कई तरीकों से ऑर्गेनाइजेशन में presentation को सिनेरियो में रखा गया है। जैसे कि टॉकिंग टू अ ग्रुप, अगर हम ग्रुप में बात करते हैं या टॉकिंग टू अ ग्रुप यानी ग्रुप में बात करना, वो भी किसका पार्ट है, presentation का पार्ट है। एड्रेसिंग अ मीटिंग यानी किसी मीटिंग को एड्रेस करना, वो भी किसका पार्ट है दोस्तों, एक presentation का पार्ट है। डेमोन्स्ट्रेटिंग और इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू प्रोडक्ट, अगर कोई न्यू प्रोडक्ट आता है उसको अपनी ऑडियंस के साथ शेयर करना या उसको लेकर के कोई मीटिंग करना, डिस्कस करना, this is also a part of presentation. और ब्राइफिंग अ टीम, और उस टीम को लेकर के कभी क्या होता है दोस्तों कि आप देखते होंगे कि बहुत सारे सेल्स पर्सन के बीच में क्या होता है, एक इंडिविजुअली मीटिंग बुलाई जाती है और वहाँ पे उस प्रोडक्ट को लेकर के या काम को लेकर के भी क्या होता है, एक presentation बुलाई जाती है। तो वो सारी चीज़ें क्या है, presentation का पार्ट है। It involve presenting a particular subject, इसमें क्या इन्वॉल्व किया जाता है, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को इन्वॉल्व किया जाता है, या तो कोई पर्टिकुलर इशू को इन्वॉल्व किया जाता है, या तो न्यू आइडिया को इन्वॉल्व किया जाता है to a group of people, लोगों के ग्रुप के लिए। तो समझ में आया दोस्तों आपको presentation क्या होता है। Presentation एक ऐसी कम्युनिकेशन की फॉर्म होती है जिसमें क्या होता है, जो स्पीकर होता है वो अपनी इंफॉर्मेशन को ऑडियंस तक पहुंचाता है, नंबर एक। अब नंबर दो में बात करते हैं कि अगर हम ऑर्गेनाइजेशन में presentation की बात करते हैं तो वो कई सिनेरियो की तरफ से देखी जा सकती है। पहला, लोगों टॉकिंग टू अ ग्रुप, लोगों से बात करना। दूसरा, एड्रेसिंग अ मीटिंग, यानी कि किसी मीटिंग को एड्रेस करना। तीसरा, डेमोन्स्ट्रेटिंग और इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू प्रोडक्ट, कि या तो कोई मार्केट में नया प्रोडक्ट आया हो उसके बारे में डिस्कस करना। और ब्राइफिंग अ टीम, और किसी टीम के साथ मीटिंग करना, इट मीन्स किसी प्रोडक्ट को लेकर के, काम को लेकर के, कुछ भी मैटर हो सकता है कि ये चीज़ या कोई इशू को लेकर के टीम के साथ मीटिंग करना। This is also a part of presentation. It involve, इसमें क्या इन्वॉल्व किया जाता है दोस्तों कि सबसे पहला इस मीटिंग का या इस presentation का सब्जेक्ट क्या है। ये किसी सब्जेक्ट को लेके हो सकती है, किसी इशू को लेके भी presentation हो सकती है, किसी न्यू आइडियाज के लिए जो न्यू आइडियाज आते हैं उसको लेकर के भी हम क्या कर सकते हैं, presentation दे सकते हैं। किसके लिए? ग्रुप ऑफ पीपल, यानी जो लोगों का समूह है उसको भी हम इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। ये सारी चीजें क्या होती है, presentation का एक पार्ट होती है। आगे चलते हैं। A presentation is a form of communication in which a speaker deliver information to an audience. जैसा कि आपको बताया दोस्तों कि एक जो presentation होती है वो क्या होती है, एक कम्युनिकेशन की फॉर्म होती है जिसमें क्या होता है, जो स्पीकर होता है, इट मीन्स कि बोलने वाला, वो अपनी इंफॉर्मेशन को डिलीवर करता है किसको, ऑडियंस को। ऑडियंस कौन होती है, वहां पे जो बैटरी होती है और जो स्पीकर बोल रहा होता है उसको सुनने वाली, उसी को हम क्या कहते हैं, ऑडियंस कहते हैं। तो एक जो presentation होती है दोस्तों वो क्या होती है, एक फॉर्म होती है कम्युनिकेशन की जिसमें जो स्पीकर है वो क्या करता है, डिलीवर करता है अपनी इंफॉर्मेशन को किसको, ऑडियंस को। For instance, researcher often present their research to scholars in their field. यानी कि जैसे कि अगर हम किसी रिसर्चर्स की बात करते हैं तो रिसर्च ने अगर कोई रिसर्च करी है, मतलब रिसर्चर्स ने अगर कोई रिसर्च करी है तो वो क्या करेंगे, जो अपने इंडिविजुअल स्कॉलर्स हैं उनके सामने वो क्या करेंगे, अपनी स्कॉलर्स वो सॉरी रिसर्च को रखेंगे। While businessman often present their company progress to colleges, जैसे कंपनी का जो बिजनेसमैन होता है वो क्या करता है, अपनी कंपनी को प्रेजेंट करने के लिए तो अपने कॉलेजेस के सामने कंपनी की प्रोग्रेस प्रेजेंट करता है, उसी को भी हम presentation कहते हैं। जैसा कि यहाँ पे एक बार फिर से देख लेते हैं, while businessman often present their company progress to colleges, यानी बिजनेसमैन भी क्या करता है, अपनी कंपनी की प्रोग्रेस किससे प्रेजेंट करता है, कॉलेजियस से प्रेजेंट करता है। Next, it is considered at the most effective form of communication because of two main reason. यानी कि दो मोस्ट इफेक्टिव फॉर्म हैं कम्युनिकेशन के जिसके दो बड़े रीजन हैं। सबसे पहला point, use of non verbal cues, यानी क्या होता है, एक तो किसका यूज करना, नॉन वर्बल क्यूज का यूज करना। दूसरा फैसिलिटेट इंस्टेंट फीडबैक, और उसमें तुरंत क्या होता है, इंस्टेंट फीडबैक, यानी कि अगर presentation में किसी को भी कोई क्वेश्चन है तो आप तुरंत खड़े होकर के भी क्या कर सकते हैं, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं, कोई डाउट है उसको पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज कहा गई है कि इट इज कंसीडर्ड, इसे स्वीकार किया गया है as the most effective form, मतलब बहुत ज्यादा इफेक्टिव फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन की, क्योंकि इसके दो बड़े रीजन। पहला क्या होता है, use of non verbal cues, इसमें नॉन वर्बल क्यूज का यूज किया जाता है।
दूसरे नंबर पे फैसिलिटेट इंस्टेंट फीडबैक, यानी कि किसी को कोई डाउट है, कोई अपनी राय देना चाहता है तो इमीडिएट presentation में भी दे सकता है। Next point, in small presentation, अगर हम छोटी presentation की बात करते हैं तो we can make use of a black board. हमें किसकी जरूरत पड़ेगी? ब्लैक बोर्ड की जरूरत पड़ती है, ग्राफ की जरूरत पड़ती है, चार्ट की जरूरत पड़ती है, and slide as a visual aid, और स्लाइड यानी विजुअल एड के स्लाइड की जरूरत होती है। Whereas in large presentation we can make use of film. अगर हम लार्ज presentation की बात करते हैं तो वो उसमें हमें क्या पड़ता है दोस्तों? फिल्म की जरूरत पड़ती है, स्लाइड्स की जरूरत पड़ती है, वीडियोस की जरूरत पड़ती है, एनिमेशन की जरूरत पड़ती है, मॉडर्न कंप्यूटर ग्राफिक्स की जरूरत पड़ती है एज अ विजुअल एड के लिए। ठीक है, तो ये समझ में आया दोस्तों कि स्मॉल presentation और बड़ी presentation में क्या अंतर हो सकता है। स्मॉल presentation में हमें ब्लैक बोर्ड की जरूरत पड़ सकती है, जरूरत पड़ती है, ग्राफ की जरूरत पड़ती है, चार्ट की जरूरत पड़ती है एंड स्लाइड की, किस लिए? विजुअल ऐड कर देखने के लिए। और अगर हम लार्ज presentation की बात करते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है? हमें फिल्म की जरूरत पड़ती है, स्लाइड की जरूरत पड़ती है, वीडियोस की जरूरत पड़ती है, एनिमेशन की जरूरत पड़ती है और मॉडर्न कंप्यूटर ग्राफिक्स यानी कि मॉडर्न कंप्यूटर ग्राफिक्स की जरूरत पड़ती है, किस लिए? विजुअल ऐड के लिए। तो दोस्तों ये था हमारी presentation की presentation क्या होती है, किसे presentation कहा गया है। तो वीडियो आपको अगर अच्छी लगी हमारी तो दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच दोस्तों।